एक वक्त था कि जब हम सोचते थे कि हमारा भी वक्त आएगा और एक आज वक्त है जब हम सोचते हैं कि वो भी क्या वक्त था नहीं जो दिल में जगे तो नजर में रहने दो मेरी हयात को तुम अपने असर में रहने दो मैं अपनी सोच को तेरी गली में छोड़ाया हूँ मेरे वजूद को अपने ख्वावों के दिल में रहने दो इसी खूबसुरत लाइन के साथ मैं अब इने आप सब का अब इने मेंस पे स्वागत करता हूँ और आगे नमस्कार मैं अभी नए आप सब का अनकेडमी पे वेलकम करता हूँ और मैं अनकेडमी की लर्निंग एप पे एजुकेटर हूँ वहाँ पे मेरे बहुत सारे लेसंस टले हुए हैं और अभी नई लेसंस आने वाले हैं अर्थमेटिक के तो आप मुझे वहाँ जाके फॉलो कर सकते हैं और उन लेसंस को देख सकते हैं बाई हम एक वीडियो बनाने की कोशिश कर रहे हैं और उस वीडियो में हम जानेंगे टिकंवेटिक के ईच्छे-च्रवाल मैं टिकंवshर पूरी पढा चुका हूं हर तरीके से बेजिक आइडन्टिटी एडवांस आइडन्टिटी जिसमें कि कुछ आइडन्टिटी बाकियें भी नई हैं जो मुझे लगता है कि जिन पर सवाल आ सकता है उनको हम डिसकस करेंगे तो कुछ-कुछ वीडियो वीचीश में ऐसी जिन टॉपिक्स को मैं पढ़ा चुका हूँ जिन में कुछ भी अगर अधूरा रह गया है या जो मुझे लगता है कि अब आ सकता है उनको हम डिसकस करेंगे तो ऐसे ही हम टिग्नोमेट्री की एक आच वी क्लास का क्या है जैसे कि मैंने आपको एलजेवरा में बताया था मैंने कहा था कि अगर एक एक वीच्विशन है और कई सारे वेरियवल हैं तो सिर्फ एक वेरियवल की वैलू कॉंस्टेंट रहती है बाकी को हम 0,1,2,4,5,45,30,90 कुछ भी रख सकते हैं यही सेम चीश हम टि सवालों को ले लेता हूं जिससे आपको आइडिया लग जाए कि मैं क्या रूल समझाना चाह रहा हूं उसके बाद फिर हम उस पर बहुत अच्छे-च्छे सवाल करेंगे तो दो सवाल मैं पहले बताई हुए ले रहा हूं बहुत अच्छे सवाल थे वो भी जैसे कि आपने अंडर रूट टू कॉस अलफा माइनस कॉस बीटा क्या होगा ऑप्शन जीरो एक दो रूट ऐसे अप्शन है तो मैं यह तो समझ गया कि सवाल का उत्तर अलफा या बीटा पर डिपेंड नहीं है तो अलफा बीटा को अपनी मर्जी से मैं कुछ भी ले सकता हूं तो मैंने अगर अलफा बीटा में एक एक विशन दे रखे इस बात का मतलब है कि एक वेरिवल फिक्स है और बाकी एक सवाल के हिसाब से निकलेगा जैसे एक फिक्स है तो हम दोनों को अपनी मर्जी से नहीं रख सकते सिर्फ एक को रख सकते हैं जैसे मैंने बीटा को 0 रखने की कोश चुशकी तो मुझे पता चला कि भी 10 स्क्वेर अलफा यहां से क्या आएगा 1 और मैं कह सकता हूं कि अलफा यहां पर कितना होगा 45 तो एक तो मैंने अपनी मर्जी से रखा कि बीटा बराबर 0 है और एक निकल क्या है सवाल में कि अलफा कितना है 45 है ठीक है तो आप देखें 1-1 कितना आजएगा 0 और 0 इस सवाल का उतर है एक बात मैं यहां पर बताना चाहूंगा कि ऐसा जरूरी नहीं है कि मैंने सिर्फ बीटा को 0 ही रखना है मैं चाहता तो बीटा को मैं 45 भी रख सकता था जिससे कि 10 स्क्वेर अलफा 3 आ जाता और 10 अलफा रूट 3 यानि कि अलफा कितना आ गया 45 यह मैंने करके दिखाया अगर आप बीटा को 45 लेते तो अलफा कितना आ जाता यह आप खुद करके चेक कर सकते हैं एक सवाल से मैंने यह बात बताई कि अगर एक एक एक्वेशन और दो वेरेवल तो बाकी को हम अपनी मर्जी से 0 45 30 90 कुछ भी रख सक करते हैं अब मैं एक सवाल और ले रहा हूं उसके बाद हम कुछ बहुत अच्छे से सवाल जो कि 2018 या 19 में आने चाहिए क्योंकि पेपर का पैटन बदल रहा है तो थोड़ा सा लेवल उठाने के जरुवत है बहुत ज्यादा नहीं कि हम सारे सवाल के अट लेवल के करेंगे इसा बिल्कुल भी नहीं है कुछ सवाल आसान आएंगे कुछ सरल आएंगे मिली जूली होगी ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं और एक और सवाल लेते हैं काई सारे सवाल से मतलब मैं इस क्लास में यही कल्सेप्ट आपको अच्छी तरीके से आपके दिल में पेपर में आ रहे हैं या आगे आएंगे ठीक है ठीकनोमेट्री के 2017 में आए हुए सवालों का भी हम कोई ना कोई तोड निकालेंगे जो आगे की वीडियो में मैं बताऊंगा जो एक सीरीज हमने शुरू किया इसमें तो एक सवाल है कि कॉस टू अलफा बराबर पहले कॉस एकस बराबर चेए टू कॉस वाई माइनस वन अपॉन यह सवाल भी कभी पेपर में नहीं आया इसको आना चीज़ से पहले वाला सवाल आयो हो था पेपर में और टेन एकस वाई टू कॉट वाई वाई टू क्या होगा ओप्शन है जीरो एक रूट थ्री वन बाई रूट ऐसे कुछ गंदे गंदे ऑप्शन है तो पहले आपको एक बात यहां से समझने पड़ेगी कि आप पहले देखिए सवाल में क्या पूछ रहा है टेन एकस वाई टू और कॉट वाई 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 टू सवाल में पूछ रहा है इसका मतलब है कि एक तो यह एकस वाई टू बात क्या होगा कि वाई ऐसा आजागा जिससे की इंफाइनाट बन जाएगा इंडिटर्मिनेट बन जाएगा तो हम कोशिश करते हैं कि जीरो या इंफाइनाट ऐसी चीज़ा नहीं बनने चाहिए तो फिर हम क्या ले सकते हैं मैं दो तरीके से इस बात को समझाने की तो दो से दो कटके यह जीरो आजाएगा जीरो आजाएगा तो मैं यह कह पाऊँगा कि आर एक्स नाइनटी होगा तो हमने वाई को जब साथ लिया तो एक्स नाइनटी आसानी से आ गया मेरी यही कोशिश थी कि उपर वाला जीरो बन जाए कॉस नाइनटी जीरो होता है त ताकि यह 1 by 2 बने और 2 से 2 कटे और 1 minus 1 0 हो जाए तो अब अगर हम इस सवाल का उत्तर निकालें तो आप पाहेंगे कि 10 x y 2 है यहीं कि 10 45 और into cot y y 2 है cot 30 हो जाएगा तो यह 1 होता है और यह root 3 1 into root 3 root 3 इस सवाल का उत्तर आजाएगा एक यह तरीका गा किसी बचे को लगते हैं कि अगर मेरे दिमाग में यह नहीं आता उस वक्त मुझे नहीं पता चलता कि ऐसा होगा तब हम क्या कर सकते हैं आप डारेक्ट x को भी 90 रख सकते थे लेकिन हम उसको रखते हैं जो ज्यादा जगे आ रहा हो अगर हम इसको रखेंगे तो क्या होगा इसको कैल्कुलेट करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा माल लेते हैं यह 1 by 2 आ गया तो हम इतनी लंगी एक्क्विशन करने पड़ेग क्योंकि कॉस 90 तो 0 हो जाता तो कॉस x डारेक्ट आ जाता माइनस 1 by 2 तो जब मैंने टिग्नोमेटरी पड़ाई थी तब आपको बताया था कि कॉस 120 की वेलू बहुत बात जरूत पड़ते हैं और कॉस 120 माइनस 1 by 2 होता है तो हमने y को 90 रखा तो कॉस x कितना आ गया माइनस 1 by y2 यानि x कितना आ गया 120 ठीक है तो अब आप यहां पर देखेंगे कि क्या होगा 10xy2 यानि कि 1060 और y90 तो कॉट 45 तो 1060 कितना होगा रूट 3 कॉट 45 कितना होगा 1 तो सवाल का वक्तर कितना आ जाएगा ऐसे भी आप रख सकते हैं चले इन दो सवालों से मैं यह बताने में सफ पफल रहा मुझे लगता है बाकी आप जैज करके बताईएगा कि मैं क्या कहना चाहरा हूँ मैं यह कहना चाहरा हूँ कि जैसा हमने algebra में किया कि अगर एक equation है और 3-4 variable हैं तो बाकी को हम 0 कर देते थे या 1-2-3 कर देते थे क्योंकि एक equation से 2 variable का मान कभी नहीं निकाला जा सक रहा है यही सेमचीज हम Tignometry में apply कर रहा है यानि कि हम algebra की जो बातें थी जो concept हम ने सीके थे उनको हम Tignometry में apply करेंगे Tignometry में 4 तरीके से value put की जा सकते हैं वह 4 हो तरीके हम फिर से जानेंगे कि क्या क्या हो सकते हैं और मैं देखाँँगा कि उन 4 तरीकों को means के सवाला में भ पड़ेंगी formula भी आपको आना चाहिए value put करना भी आपको आना चाहिए value put करना भी is the part of a concept ये भी concept का पार्ट है ये गलत चीज नहीं है जिस गंदी नजरों से इसको देखा जाता है रे value put करते हो तुम तो कुछ नहीं कर पाओगे अब इल्कुल नहीं है ये भी concept concept का एक पार् percentage लागा के मैं खड़ाओं अपने दम पे मुझे बड़ा सुकत अन्वव होता है अरे यार से समझते हैं ना कुछ नहीं है आगे बढ़ते हैं बहुत खुबसूरासा सवाल ले रहे हैं कि कॉस्ट टू एल्फा वराबर आज की क्लास का ये तीसरा सवाल बहतरीन सवाल उम्म सवाल आएगा तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप वही मालने जिससे आसान पड़े जरूरी नहीं है कि ये वात दिमाग में आजाए आपकी पहली वार में बहुत सारे तरीके होते हैं ठीक है तो क्या-क्या हम मान सकते हैं जो जो बात है जैसे मालने आपकी दिमाग में आया कि यार कॉस साथ का मन वन बाई टू होता है उससे कैलकुलेशन आसान हो जाएगी ऐसा आप सोच सकते हैं ठीक है अगर आप ऐसा सोच सकते हैं तो आपने म तरे को तरस्ते हम तेरी दर्या दिली को क्या कहें बीटा बराबर 30 अगर बीटा बराबर 30 हम यहाँ पर रखते हैं तो कॉश्ट 2 अलफा कितना होगा 3 by 2 minus 1 upon 3 minus 1 by 2 solve करेंगे तो यहाँ जाएगा 1 by 5 अब यह 1 by 5 आगया यह अब दो तरीके हैं कि या तो आप कॉश्ट 2 अलफा से कॉश्ट अलफा निकालने और वहाँ से 10 अलफा निकालने या फिर आपको यह पता होना चाहिए कि एक फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा कॉश्ट 2 अलफा का 1 minus 10 स्क्वेर अलफा बटे 1 plus 10 स्क्वेर यह आपने पढ़ा हो तो यहां से अगर मैं 10 अलफा निकालना चाहूँ तो 1 plus 10 स्क्वेर अलफा बराबर होगा 5 minus 5 10 स्क्वेर अलफा तो यह 6 10 स्क्वेर अलफा कितना होगा 4 यानि कि 10 अलफा कितना आजाएगा root 2 root 3 यानि कि root 2 by root 3 यह हमने 10 अलफा निकाल लिया हमसे सवाल में क्या पूछ रहा था 10 अलफा बटे 10 बीटा तो 10 अलफा आया है root 2 बटे root 3 क्या है अब अगर 10 बीटा की बात करें बीटा आपने 30 रख दिया तो यह क्या आएगा 1 by root 3 root 3 से root 3 कट गया क्या अंसर आगया root 2 root 2 इस सवाल का उत्तर है यह अच्छा सवाल आपने देखा कि हमने की तो वैलू बूट लेकिन फिर भी हमें एक फॉर्मूली की जरुत पढ़ गई कॉश्ट 2 अलफा की दो दो चीज है हम बिना फॉर्मूली के अगर इस सवाल को करें तो मुझे लगता है थोड़ा मुश्किल होगा आपको करना क्या पड़ेगा आपको अपन वन करना पड़ेगा उसके बाद आप सीएंडी लगाएंगे और सीएंडी के बाद फिर सवाल को करेंगे थोड़ी जी मुश्किल होगी ठीक है आप एक और तरीका लगा सकते थे जैसे कि आप पीटा को 45 रख सकते थे एक बार करके बता दो एक बिना यह फॉर्मूला लगा के कोश्ट 2 अलफा का फॉर्मू क्योंकि हम कह देते हैं पर पढ़ाने वाला बोल देगा अरे ऐसे हो जाएगा बस डारेक्ट आंसर पर टिक कर दिया और इसका तो यह उत्तर होगा हमें मालूम है हमने पांच वार परिच्छा दिये कितने मुश्किल होती है वहाँ पर आती हुँ सवाल गलत हो जाते है ठीक यहां से 2 कॉस इसकर अलफा कितना आ गया 2 भाई 3 तू से 2 कट गया कॉस अलफा आ गया 1 भाई रूट 3 अब एक ट्रेंगल बना लेते हैं चोटा था यह अलफा है यह 1 और यह रूट 3 तो यह कितना होगा रूट 2 अब अगर आपने बीटा 45 रखा है तो 10 अलफा यहां से कित एक और बहुत कूपसूरा सवाल ले दाओं ठीक है आप जब तक इसको कॉफी कर लीजी और एक साइरी बहुत एक इस्पेशल साइरी फॉर इस्पेशल परसन जब से तुम हम सफर हो गए जब से तुम हम सफर हो गए रस्टे कितने मुक्त सर हो गए मुक्त सर यानी सरल हो ग गए रस्टे कितने मुक्त सर हो गए एक तिरा दर क्या छूटा हम दर बदर हो गए इसके बाद फिर अगले सवाल पर आते हैं यह अंदाज तो चलता रहेगा यह मुस्कुराहटें कभी न थमेंगी थम जाए सारा जहां तो एक और बहुत खूपसुरस सा सवाल मेरी नजरों के सामने है और प्रोजेक्ट करता हूँ यहाँ पर 10A-B 10A-B बराबर साइने टूबी अपाउन अग्णा सा लग रहा है मुझे भी साइने टूबी अपाउन 5 दिया तो भी साइने टूबी थे कि हैं उन्सड觉ाइक उन्सट तो भी Central जाता हूँ कि 10A upon 10B क्या होगा 10A upon 10B क्या होगा ये आप से पूछ रहा है और option कुछ-कुछ इसी तरीके के हैं क्या रखना चीज़ बताइए बीटा 45 रख दें ताकि ये तो चीज जीरो हो जाएगी और ये आसान पड़ेगा थोड़ा सागर 45 बाकि रखने कुछ भी रख सकते हैं कुछ ऐसी बात नहीं बस जीरो इंफाइनाइट इस सब चीज़ा नहीं आने चीज़ ठीक है तो हमने क्या किया बीटा को या बी को 45 रख दिया अगर बी को 45 रखते हैं तो 10 10 a-45 पराबर sin 2b sin 90 बटे 5- cos 90 बोले तो यह आगया 1 by 5 आपको पता हुगा 10 a-45 का अगर a-b का फॉर्मूला लगा है तो 10 a-1045 1 बटे 1 प्लस 10 a 1 बटे 5 क्योंकि हमें 10 a का मान तो निकाल ना ही है 10 a-5 बरावर 1 प्लस 10 a तो 4 10 a कितना आएगा 6 और 10 a कितना आएगा 3 by 2 10 a कितना आगया 3 by 2 तो आपने देखा 10 a अगर हम यहां रखते हैं तो यह कितना होगा 3 by 2 और b अगर रखते हैं 45 तो 1 तो 3 by 2 इस सवाल का हुगा यह भी बहुँच्छा सवाल है रखने को आप कुछ भी रख सकते थे भी आप बीटा को 90 रखने की कुशिश करते तो बात बनती नहीं 0 आ जाता ऐसे कुछ रखना बरदा 60 वाट ठीक है तो और ज़्यादा मुश्किल होती तो मुझे लगता है कि यह ज़्यादा ठीक तरीक जिनमें की option में value हम रखेंगे लेकिन option भी कैसे होंगे ठीटा पर dependent होंगे अभी तक जो हमने सवाल किये उनमें क्या था option ऐसे थे 2 by 5 3 by 5 root 2 1 by root 2 ठीक है आगे बढ़े चले कुछ अच्छे अच्छे सवाल में देखता हूं जो मैंने कलेक्ट किये है यही बड़ा अच्छा सवाल लगा मुझे जब मैंने देखा इस सवाल को तो आज की क्लास में हम काफी सारे सवाल करें हम चाहते तो दो पार्ट में इस वीडियो को बना सकते थे लेकिन बस मुझे हिम्मत दिखा नहीं है खड़े होने की 1-E की पावर एक बटा दो 10-5-2 आप से बूछ रहे हैं यह सवाल जो मैंने पहली बार देखा मिरेको लगा बड़ा कठिन सवाल होगा फिर मैंने इस सवाल के ऐसे परखच्छे उड़ा दिये कि यह सवाल खतम हो गया इस सवाल के ओप्शन थे साइन थीटा एक तो हमेशा कोशिश कराई कि जैसे ऑप्शन में कि इस में भी ऐये कि ऐसा हो था आ तो हम खतन उप्शिश करें गी तो हम और फाई को खतम करने की जैसे मैं क्या करूँ या तो मैं E को एक equation में तीन वेरेवल है ठीटा 5E क्या करना चाहिए E बहुत बार है E E E E सबसे ज़्यादा बार मुझे लगता है E है तो क्यों ना E को खतम कर दा है मैंने E को जिरो कर दा है E को अगर मैं 0 करूँगा तो 1 by 1 यह खतम हो जाएगा E को मैंने 0 किया तो पदा जला कि ठीटा Y2 बराबर 5Y2 आगया यानि कि ठीटा किसके बराबर आगया 5 के आगया ठीक है अब आप देखेंगे अगर मैं E को 0 करता हूँ तो यह खतम होगा और यह खतम होगा सिर्फ आंसर बचा कॉस 5 अचा 5 में तो आप्शन नहीं है लेकिन 5 बराबर है ठीटा के तो कॉस 5 कॉस ठीटा के बराबर जाएगा इस सवाल का उतर है ऐसे सवाल आएंगे पेपर में मैं बता रहा हूं आपको क्यूंकि अब अगला लेवल यही है जहां पर सवाल बढ़ सकता है यह वो सवाल हैं जो कभी CDS में आये हुए हैं या कभी किसी एक्जाम में आये हुए हैं क्या एक में वो मैने सारे सवाल उठाई चलिए ऐसा एक और खुबसूरफ सवाल लेते हैं आप तरीके जानेंगे आपको लगेगा कि कैसे सवालों को अप्रोच करना है बाकई में वो सवाल हैं जो पेपर में आ सकते हैं ऐसे कुछ नहीं कि जो पेपर में आ नहीं सकते हैं हम उन सब सवालों को भी ले रहें जैसे कि यह सवाल है कि बही कॉस्ट ठीटा बराबर की कॉस्ट ठीटा माइनस टू फाइब यह भी मुझे बहुत कठिन सवाल लगा था जब मैंने पहली बार इसको देखा रहा हूँ वन प्लस के वन माइनस के टैन मैं सवाल लेख रहा हूँ जो पेपर में आये हैं बराबर क्या होगा आप्शन साइन फाई कॉस फाई टैन फाई कॉट फाई अब हमने देखा है हर ऑप्शन में फाई असा वाल की हर ऑप्शन में फाई यानि कि अगर खेला जा सकता है तो के के साथ खेला जा सकता है या ठीटा के साथ खेला जा सकता है अखले चुमुआ हैं तो किसी को भी मैंने क्या क्या किया सिर्फ्फ याक को में 0 कर लेता हूं या मैं इसा कुछ बनाता हूं जिससे यह 0 तो आप मुझे बताओ अगर मैं फीटा को 90 रखता अगर मैंने फीटा 90 रखा तो ये चीज जीरो हो जाए और यहां से मैं कह सकता हूँ जब यह इदर जाएगा कि के भी क्या होगा जीरो ठीटा अगर मैंने 90 रखा तो के जीरो आगया के जीरो होने पर ये खतम हुआ एक अगर मैं ठीटा 90 रखता हूँ है तो आप इतना समझते हैं कि 1090-5 बराबर कितना होगा कॉट 5 और कॉट 5 is the answer of this question समझबा रहे हैं तो यह कुछ नए तरीके जिनसे हम value put कर सकते हैं नया अंदाज आप कह सकते हैं सवालों को बहुत आसान बना पाएंगे बहुत डरनी के जरुवत नहीं है मैं आपके साथ हूं ठीक है आगे बढ़ते हैं कुछ और एक सवाल यह सवाल भी ठीक सवाल है जैसे देखी कॉस्ट ठीटा अच्छा सवाल है कॉस्ट ठीटा पराबरस ए कॉस्ट फाइब प्लस बी बटे ए प्लस बी कॉस्ट फाइब तो कॉस्ट ठीटा कितना होगा यह पूछ रहा है तैन ठीटा बाई टू और कॉट फाई बाई टू अप्शन है ए उंडरूट इसे गंदेगंदे इस सवाल में दे रखेंगा तो क्या अप्रोच हमें लगानी चीत जाएब यह सब फाइग को जीरो हो जाएगी हो जाएगी भी भाई यह आ जाएगा फाई को 90 करने पर 90 भाई टू पैंतालेस यह भी हो जाएगा अब यह तो यह है कि मैं कॉस्ट टिटा का फॉर्मूला लगा दूँ इसके बाद यह भी मिर पास एक तरीका है वन माइनस टैने स्काट टिटा वाई टू आपको लगता है यार मुझे तो यादी निया कॉस्ट टिटा का फॉर्मूला अभी मैंने बताया था तो आप क्या करेंगे आप ऐसा करो इसको वन बाई टू बना लो यही तरीका हो सकता है क्योंकि वन बाई टू अगर बना लेंगे तो मैं डारेक्ट यह कह पामा कि ठीट यह होगा और 10 टीज का मतलब 1 बाई रूट थरी अब आप बी और एकी यह वैलू 1 और 2 इस ऑप्शन में रखें तू माइनस वन बाई यह वन बाई रूट थरी आ रहा है इसमें रखेंगे तो खाली रूट तीन आएगा इसमें रखेंगे रूट टू आएगा इसमें रख लगा सकते हैं या आपसे फिर भी नहीं हो रहा तो आप लगातार बारबार वैलू पूट कर सकते हैं आपने एक वैलू पूट की नहीं आया है हमें बताए एक्कूशन तो यह किया वरेवल चार थे ठीटा फाई भी ए तो सिर्प एक खॉंस्टेंट था एक को हम नहीं रख से रख उम्मिद करता हूं कि आप इस बात को समझ गये होगे आगे की तरफ बढ़ते हैं और कुछ और एक सवाल लेते हैं ठीक है यह वीडियो आपको पूरी तरह बोर कर देगी क्योंकि लंबी वीडियो है चलिए आगे बढ़ते हैं यह सवाल हमने कर लेक और बहुत कुपसुरस सवाल है कि बहुत साइन एलफा प्लस साइन बीटा बराबर अंडर रूट तीन कॉस बीटा माइनस कॉस एलफा आप से पूछ रहे हैं साइन थ्री अलफा प्लस साइन थ्री बीटा का मान क्या होगा ओप्शन है एक जीरो माइनस एक दो यह ओप्शन है इस सवाल के कोशिश करो बताओ क्या होना चाहिए सवाल यह कर रहे कि sin alpha plus sin beta वराबर root 3 cos beta minus cos alpha तो हमने क्या किया कुछ ऐसा रख देते हैं जैसे कि अगर मैं beta को 60 सोचो beta 60 तो क्या होगा है 1 by 2 आएगा ने root 3 by 2 और यहां भी root 3 by 2 आएगा मतलब कि यह टर्म इससे कट जाएगी अगर हम beta 60 रखते हैं तो हमने कोशिश की क्या रहा हम beta 7 रखते हैं बीटा साथ रखने का मतलब क्या हो गया sin alpha पिलस root 3 बटा 2 बराबर root 3 बटा 2 और minus root 3 cos alpha यही होगा बीटा हमने साथ रखते हैं तो रूट 3 बटा 2 से रूट 3 बटा 2 कट जाएगा बोलो कट जाएगा कि नहीं और यह आगया sin alpha बराबर minus root 3 cos alpha बीटा साथ रखने के अब आप ही बताओ कि alpha को ऐसा क्या रखना चाहिए जिससे की बात बन जाए क्या रखना alpha को यह आप यह भी आप कर सकते हों यहां से प्लस बराबर 0 हमने बाई 2 कर दिया यहां पे भी बाई 2 कर दिया अब हमें formula बनाना पड़ेगा alpha निकालने के लिए formula बना लेते हैं क्या बनेगा भाई यह यह बन जाएगा sin alpha और 1 बाई 2 को रख सकते हैं cos 60 plus cos alpha sin 60 बराबर 0 यानि की sin alpha plus 60 बराबर 0 यहां से alpha कितना हो गया minus 60 हम यहां पे भी देख सकते थे कि अगर alpha में minus 60 यहां रख देता अगर आप नहीं कर पाते या नहीं समझ पाते तो भी आप समझ सकते थे कि alpha में minus 60 यहां रख देता तो इधर तो आता minus root 3 बटा दो और इधर कितना आता minus root 3 बटा दो तो अगर यह formula ना लगा कि मैं यहीं पे समझ लेता कि यार जब मैं beta को 60 रख रहा हूं तो alpha कितना आ रहा है minus 60 यानि कि alpha बराबर है minus beta के आपको पता होगा अगर इसको sin 3 alpha ही लिख रहने दे और पिलस इसको कर दे माइनस का sin 3 alpha तो माइनस बाहर आता है sin के case में यह से कट जाएगा अक्तर क्या होगा यह सिर्फ हमें इसलिए निकालना बढ़ा कि आप अगर नहीं समझ पा रहे कि alpha क्या नेकलेगा आपको और भी value रख सकते हैं मैं यह नहीं करा कि आपको य यह अच्छा सवाल था यह और कुछ सवाल लेते हैं एक और सवाल लेते हैं आखरी सवाल बनाते हैं उससे 10 फीटा प्रेंट प्रेंट बराबर अंडरूट अब आपसे बूच रहे है ए माइनस बी कोश्ट टू थीटा क्या होगा ऑप्शन है ए स्क्वाइर प्लस बी स्क्वाइर ए स्क्वाइर माइनस बी स्क्वाइर ए बी और टू ए ठीक है ऐसा मैं बिल्कुल भी आपसे पूछने वाला नहीं हूँ कि मैंने यह सीरीज शुरू किया मैं ऐसे करा रहा हूँ आपको पसंद आया नहीं आया आप इसी लाइक करिए सब्सक्राइब करिए तो फिर हम आगे का तो यह नहीं पढ़ा है और वह एक अलग दोर था उस टाइम क्या पेपर में आता था तभी मैंने 36 वीडियो जोमेटरी के बनाए उसके बाद भी बहुत सारी कमिया रहे जाती है अगर ऐसा होता तो आज आइफोन फोर के बाद कोई और फोन आता ही नहीं आइफोन एक्स त अगर वह बच गया इतना अब 10 ठीटा आप क्या रखना चाते हैं वह आप पर डेपेंड करता ही कि अगर हम क्या रखें अगर हम बी को जीरो कर देंगे तो भी कोई फाइदा नहीं है क्या इसको बहुत आप साथ दे सकता है तो आप बोलेंगे जी हाँ ये तो बहुत आसानी से बन जाएगा एक को दो रखना पड़ेगा और ये वन बाई रूट तरी बन जाएगा तो फिर ह इसमें ठीटा भी पता लग जाएगा यानि कि हमने एक को दो किया और बी को एक किया तो मुझे पता चला कि ठीटा कितना है तीस ठीटा थीस हो जाएगा अब यही ठीटा थीस हम यहाँ रखते हैं जैसे कि एक इतना है दो माइनस एक गुड़ा तीस दूनी साथ वन बाई इंटो एक इतना है? दो दो दूनी चार मेंसे इंग गया है, ये आगया इन एन कि सवाल का उत्तर तीन आना चाहिए वह मैं एक को दो रखता हूँ और बी को एक तो पहला ऑप्शन में कितना आएगा? पांच इसमें तीन इसमें दो इसमें चाहिए यह हमारे सवाल का उत्तर है क्योंकि तीन ही हमें चाहिए उम्मीद करता हूँ कि जो बात मैंने आपको बताई जो चीज़े मैंने आपको समझाई आठ नो दस एक्जामपल मैंने लिए इनको आप अपनी कॉपी में लिखेंगे नोट करेंगे और जानेंगे कि कभी भी अगर इससा सवाल आ जाता है तो आपको क्या एप्रोच लगानी चाहिए इससे आपको फाइदा होगा और अगली फिर एक और सिफ्टिंग की या हम मैंसुरेशन की वीडियो के साथ मिलेंगे तब तक मैं विदा लेता हूं बाए बाए टेक केर ख्याल रखें अपना खुश रहे क्या जाता हो जाता हुश